नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो हम पढ़ रहे थे biochemistry एंड क्लिनिकल पैथोलॉजी का चैप्टर नंबर 8 जो कि है metabolism. इस चैप्टर के कुछ टॉपिक हमने लास्ट लेक्चर्स में कवर कर लिए हैं। अगर आपने वो lecture नहीं देखे होंगे तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो आज के इस lecture में हम पढ़ने वाले हैं metabolism ऑफ लिपिड्स के बारे में। आज से हम लिपिड का metabolism स्टार्ट करेंगे। हमने लास्ट लेक्चर्स में कार्बोहाइड्रेट के metabolism के बारे में देखा, अब हम लिपिड के metabolism के बारे में देखेंगे। लिपिड का metabolism किस तरीके से होता है, कौन-कौन सी साइकिल्स इन्वॉल्व होती है इसमें, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर देखेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमें यहाँ पर कौन-कौन से टॉपिक कवर करने हैं। तो यहाँ पर आप देखिए metabolism ऑफ लिपिड्स। तो लिपिड्स के metabolism में हमें सबसे पहले lipolysis के बारे में पढ़ना है। lipolysis मतलब लिपिड का ब्रेकडाउन, ये एक साइकिल होती है, lipolysis ये एक पाथवे है, इसके बारे में देखेंगे। Then next हम पढ़ेंगे beta oxidation of fatty acid, that is the palmitic acid. तो बीटा ऑक्सीडेशन होता है फैटी एसिड का, उसके बारे में भी हम यहाँ पर पढ़ेंगे। Then next है कीटोजेनेसिस एंड कीटोलाइसिस। कीटोजेनेसिस मतलब जो कीटोन बॉडीज होती है उनका फॉर्मेशन, और कीटोलाइसिस मतलब कीटोन बॉडी का ब्रेकडाउन। तो ये दोनों प्रोसेस हम यहाँ पर पढ़ेंगे, इनकी भी साइकिल्स हमें यहाँ पर दी गई हैं। Then next हम पढ़ेंगे disease related to abnormal metabolism of lipids such as ketoacidosis, fatty liver, hypercholesterolemia. तो इस तरीके से ये डिसीज़ होते हैं। यहाँ पर लिपिड के metabolism से रिलेटेड डिसीज़ हमें पढ़ने हैं। जैसे हमने कार्बोहाइड्रेट में कार्बोहाइड्रेट के metabolism से रिलेटेड जो डिसऑर्डर्स थे वहाँ पर पढ़े, यहाँ पर हमें लिपिड के metabolism से, अगर लिपिड का metabolism एबनॉर्मल तरीके से हुआ, प्रॉपरली नहीं हुआ, तो उस कंडीशन में हमें कौन से डिसीज़ कंडीशन ऑकर हो सकते हैं वो हमें यहाँ पर पढ़ने हैं। तो सच एज मतलब यहाँ पर हमें दिए गए हैं कि हमें कौन-कौन से डिसीज़ कंडीशन पढ़ने हैं, कौन-कौन से डिसीजेस लिपिड के metabolism से रिलेटेड है। यहाँ पर दिए गए हैं कीटोएसिडोसिस, ये भी लिपिड के metabolism से रिलेटेड है, फैटी लीवर और हाइपर कोलेस्टेरोलेमिया। तो ये डिसीज़ जो होते हैं ये हमें इस टॉपिक में कवर करने हैं। यहाँ पर हम लिपिड के metabolism में जितने टॉपिक कवर करने हैं वही देखेंगे। जब हम अमीनो एसिड का metabolism स्टार्ट करेंगे तब हम अमीनो एसिड में हमें क्या-क्या पढ़ना है वो देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं मैकेनिज्म ऑफ लिपिड्स। तो लिपिड का metabolism किस तरीके से होता है वो देखेंगे। Lipid are fat which are essential for the body for certain functions. तो लिपिड्स जो है ये एक टाइप के फैट होते हैं। फैट आपको पता होगा, लिपिड के बारे में भी हमने पढ़ा, लिपिड के ऊपर एक पूरा चैप्टर है, लिपिड के बारे में हमने पढ़ा, इसके टाइप्स पढ़े, लिपिड क्या होता है, इसकी डेफिनेशन क्या है, क्लासिफिकेशन क्या है, सारे टाइप्स इसके पढ़े हमने।
अगर आपने वो lecture नहीं देखा होगा तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो लिपिड ये एक टाइप का फैट ही होता है जो कि इसेंशियल होता है हमारे बॉडी के लिए। फैट ये एक सर्टन फंक्शंस करता है हमारे बॉडी में। फैट के कुछ फंक्शंस होते हैं, लिपिड के कुछ फंक्शंस होते हैं हमारे बॉडी में जो इसेंशियल होते हैं, इसीलिए ये लिपिड जो है ये हमारे बॉडी के लिए इसेंशियल होता है। They are synthesize by liver. तो ये जो लिपिड्स है ये हमारा लीवर सिंथेसाइज करता है। Triglyceride and cholesterol are the main lipid in living organism. तो जो ट्राइग्लिसराइड है, कोलेस्ट्रॉल है, ये लिपिड के टाइप्स है, ये मेन लिपिड्स हैं हमारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स में। ये ट्राइग्लिसराइड और कोलेस्ट्रॉल ये मेन लिपिड्स है। Then next हम देखेंगे lipolysis. lipolysis मतलब होता है लिपिड का ब्रेकडाउन। तो लिपिड का ब्रेकडाउन किस तरीके से होता है वो देखेंगे। Lipolysis is the process by which fat are broken down in bodies through enzyme and water. तो lipolysis ये एक प्रोसेस है जिसके थ्रू जो फैट होते हैं वो ब्रोकन डाउन मतलब वो ब्रेक होते हैं। यहाँ पर कैटाबॉलिक प्रोसेस होती है in the bodies through enzyme and water. तो एंजाइम के थ्रू और वाटर के थ्रू जो फैट होते हैं वो ब्रोकन डाउन होते हैं। There are different type of lipolysis. तो यहाँ पर डिफरेंट टाइप के lipolysis होते हैं, कौन-कौन से टाइप्स होते हैं वो देखेंगे। सबसे पहला टाइप है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल lipolysis. तो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल lipolysis मतलब क्या होता है? Responsible for the catabolism and absorption of dietary triglycerols. तो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल lipolysis में क्या होता है, ट्राइग्लिसरॉल्स होते हैं जो हमें डाइट के थ्रू मिलते हैं, उनका कैटाबॉलिज्म होता है, ब्रेकडाउन होता है और साथ में एब्जॉर्प्शन होता है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल lipolysis में। Then next है वैस्कुलर lipolysis. वैस्कुलर lipolysis में क्या होता है, mediate the hydrolysis of lipoprotein associated triglycerols in the capillary bed. Capillary bed मतलब जो हमारी ब्लड वेसल्स की वॉल होती है उसको हम कैपिलरी बेड बोलते हैं। उस कैपिलरी बेड पे जो ट्राइग्लिसरॉल्स है उनका हाइड्रोलाइसिस होता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, वैस्कुलर lipolysis. Then next है इंट्रासेलुलर lipolysis. तो इंट्रासेलुलर lipolysis मतलब क्या होता है, responsible for the hydrolysis of triglycerol stored in intracellular lipid droplet. तो ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, हाइड्रोलिसिस ऑफ ट्राइग्लिसरॉल जो कि स्टोर किए रहते हैं कहाँ पर, इंट्रासेलुलर लिपिड ड्रॉपलेट्स में जो ट्राइग्लिसरॉल स्टोर किए हुए रहते हैं उनका हाइड्रोलिसिस होता है, उसको हम बोलते हैं इंट्रासेलुलर लिपोलिसिस। तो इस तरीके से lipolysis के टाइप्स होते हैं। यहाँ पर हमने तीन डिफरेंट टाइप पढ़े lipolysis के। Then next हम देखेंगे Mechanism of lipolysis. Lipolysis का मैकेनिज्म मतलब यहाँ पर हम साइकिल देखेंगे, पाथवे देखेंगे कि lipolysis किस तरीके से होता है। तो ट्राइग्लिसराइड जो है वो कन्वर्ट होते हैं डाइग्लिसराइड में, किसके प्रेजेंस में? एडिपोज ट्राइग्लिसराइड लाइपेस के प्रेजेंस में, जिसको हम ए जी टी एल भी बोलते हैं शॉर्ट में। Then ये डाइग्लिसराइड मोनोग्लिसराइड में कन्वर्ट होते हैं हार्मोन सेंसिटिव लाइपेस के प्रेजेंस में। Then ये मोनोग्लिसराइड ये ग्लिसरॉल और फैटी एसिड में कन्वर्ट होते हैं और इस तरीके से लिपिड का ब्रेकडाउन होता है। तो यही है छोटी सी प्रोसेस है lipolysis की। Then next हम देखेंगे beta oxidation of fatty acid और पाल्मिटिक एसिड। तो बीटा ऑक्सीडेशन की प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये किस तरीके से होती है, बीटा ऑक्सीडेशन मतलब क्या होता है वो देखेंगे। There are three type of fatty acid oxidation namely. तो यहाँ पर तीन टाइप के फैटी एसिड ऑक्सीडेशन होते हैं, कौन कौन से? अल्फा, बीटा एंड ओमेगा। इस तरीके से तीन टाइप के फैटी एसिड के ऑक्सीडेशन होते हैं। Then next क्या बोला गया है? The oxidation of fatty acid studied first by Knoop in 1905। तो ये जो ऑक्सीडेशन ऑफ फैटी एसिड है ये किसने पहले स्टडी किया? नूप ने। ये एक साइंटिस्ट है, उसका नाम है। इन 1905 में इसने फैटी एसिड के ऑक्सीडेशन के बारे में स्टडी की। Hence it is also called as Knoop oxidation theory. तो इसको नूप ऑक्सीडेशन थ्योरी भी कहा जाता है क्योंकि ये इस साइंटिस्ट ने स्टडी किया था। Oxidation of fatty acid occur in three stages, namely beta oxidation pathway, citric acid cycle and mitochondrial respiration chain. तो यहाँ पर ये जो बीटा ऑक्सीडेशन होता है फैटी एसिड का, ये तीन स्टेजेस में होते हैं। कौन कौन से? बीटा ऑक्सीडेशन पाथवे हो गया, सिट्रिक एसिड साइकिल हो गया और माइटोकॉन्ड्रियल रेस्पिरेशन चेन हो गया। तो इस तरीके से तीन साइकिल के थ्रू बीटा ऑक्सीडेशन होता है फैटी एसिड का। Then next हम देखेंगे बीटा ऑक्सीडेशन। बीटा ऑक्सीडेशन ये हमारा मेन टॉपिक है। यहाँ पर हमने तीन टाइप के ऑक्सीडेशन देखे फैटी एसिड के, कौन-कौन से? अल्फा, बीटा और ओमेगा। उनमें से बीटा ऑक्सीडेशन यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट होता है, उसके बारे में देखेंगे। In this stage oxidation of fatty acid occur with removal of two carbon unit in the form of acetyl CoA. तो यहाँ पर क्या होता है, बीटा ऑक्सीडेशन इस स्टेज में क्या होता है, ऑक्सीडेशन ऑफ फैटी एसिड होता है with removal of two carbon unit in the form of acetyl CoA. तो ऑक्सीडेशन जब होता है फैटी एसिड का, तो यहाँ पर टू कार्बन यूनिट कौन सा होता है, acetyl CoA. Two carbon unit जो कि एसिटिल कोए के फॉर्म में होता है, ये रिमूव किया जाता है। फैटी एसिड में से दो कार्बन रिमूव किए जाते हैं in the form of acetyl CoA. The C sixteen fatty acid palmitic acid undergo seven cycle through this oxidative sequence and losing two carbon as acetyl CoA in each step. तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि जो पाल्मिटिक एसिड होता है वो 16 कार्बन का होता है, यहाँ पर 16 कार्बन प्रेजेंट होते हैं और ये सेवन साइकिल्स के थ्रू, यहाँ पर सेवन साइकिल्स होती है, बीटा ऑक्सीडेशन में सात साइकिल्स होती हैं, इसके थ्रू सेवन साइकिल्स होती हैं। And losing two carbon as acetyl CoA in each step. तो हर स्टेप में जैसे सेवन साइकिल्स यहाँ पर हो रही हैं तो हर स्टेप में यहाँ पर टू कार्बन जो है ये लॉस हो रहे हैं। यहाँ से सिक्सटीन कार्बन से फिर दो कार्बन लॉस हुए तो कितने हो गए, फोर्टीन हो गए, फिर और दो लॉस हुए तो कितने हो गए, फिर ट्वेल्व हो गए। तो इस तरीके से दो दो कार्बन जो है वो एसिटिल कोए के फॉर्म में यहाँ से लॉस हुए जा रहे हैं। तो वो साइकिल हम ड्रॉ करके देखेंगे, जो सेवन साइकिल्स हो रही है वो भी हम ड्रॉ करके देखेंगे। At the end of the seventh step last two carbon of palmitate left as a acetyl CoA. तो जो एंड की स्टेप होती है, सेवेंथ नंबर की स्टेप होती है, तो वहाँ पर दो कार्बन बच जाते हैं पाल्मिटेट के, तो वहाँ पर वो एसिटिल कोए के फॉर्म में कन्वर्ट होते हैं। तो अब हम यहाँ पर देखेंगे कि वो किस तरीके से होते हैं। यहाँ पर क्या बोला गया है, सेवन साइकिल्स, सेवन साइकिल्स होती हैं। पाल्मिटिक एसिड के सिक्सटीन कार्बन का होता है। तो यहाँ पर आप देखिए, ये है यहाँ पर पाल्मिटिक एसिड जो कि है सिक्सटीन कार्बन का, ठीक है, सिक्सटीन कार्बन का ये पाल्मिटिक एसिड है। तो यहाँ पर एक दो कार्बन यहाँ से रिमूव हो गए एसिटिल कोए के फॉर्म में, ठीक है। तो ये एक साइकिल हो गई, ये फर्स्ट हो गई। Then यहाँ पर कितने बजे, सिक्सटीन में से टू गए, टू कार्बन माइनस हो गए, तो यहाँ पर हो गए फोर्टीन, ठीक है। फोर्टीन में से फिर से दो माइनस हो गए तो कितने बचे, ट्वेल्व कार्बन। Then twelve में से फिर से दो तो टेन कार्बन। Then फिर से कितने बचे, एट। Then फिर से यहाँ पर सिक्स, और ये सिक्स से फिर से कितने हुए, ये सिक्स से फिर से कितने हुए, फोर, फोर से फिर ये कितने बचे, टू, ठीक है। तो ये हो गई first, second, third, fourth, fifth, sixth and ये सेवेंथ। इस तरीके से यहाँ पर टू कार्बन, यहाँ पर two carbon, two carbon, two carbon, two carbon और ये टू कार्बन, और लास्ट में बचे फिर टू कार्बन। तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि सेवन साइकिल्स होती है। तो यहाँ पर ये एक साइकिल हो गई, ये दूसरी साइकिल हो गई, ये तीसरी साइकिल हो गई, ये चौथी, पाँचवीं, सिक्स्थ एंड सेवेंथ, ठीक है। सेवेंथ साइकिल्स यहाँ पर हो गए। तो सेवेंथ साइकिल में हर साइकिल में टू कार्बन जो है वो लॉस हो रहे हैं एसिटिल कोए के फॉर्म में। एसिटिल कोए के फॉर्म में हर दो कार्बन जो है वो लॉस हो रहे हैं, फिर लास्ट में बच जाता है टू कार्बन, ठीक है। ये दो कार्बन तो लॉस हो गए एसिटिल कोए के फॉर्म में, पर जो लास्ट वाला ये सेवन्थ स्टेप में ये दो कार्बन जो बच जाते हैं पाल्मिटेट के, पाल्मिटेट के ये दो कार्बन जो बच जाते हैं ये भी फिर यहाँ पर बोला गया है कि एसिटिल कोए के फॉर्म में वो रह जाते हैं। मतलब ये जो दो कार्बन है ये भी एसिटिल कोए में कन्वर्ट हो जाते हैं। मतलब यहाँ पर इस साइकिल से हमें कितने एसिटिल कोए मिले, ये हो गया one two three four five six seven and eight. तो इस तरीके से हमें टोटल एट एसिटिल कोए मिलते हैं इस सेवन साइकिल से। ठीक है, तो इस तरीके से ये रिएक्शन होती है, सेवन साइकिल्स यहाँ पर होती हैं और यहाँ पर जो लास्ट के दो कार्बन जो बचते हैं पाल्मिटेट के वो एसिटिल कोए में कन्वर्ट होते हैं। तो इस तरीके से ये साइकिल होती है। Then next हम देखेंगे इसकी ओवरऑल प्रोसेस। ओवरऑल प्रोसेस मतलब ये जो यहाँ पर स्टेप्स दिए गए हैं ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो प्रोसेस हम देखने वाले हैं बीटा ऑक्सीडेशन की, ये इंपॉर्टेंट है और ये पेपर में पूछी जाती है, तो इसीलिए आपको ये ध्यान से पढ़ना है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो लॉन्ग चेन फैटी एसिड होते हैं वो फैटी असाइल कोए में कन्वर्ट होते हैं in the presence of thiokinase. तो थायोकाइनेज इस एंजाइम के प्रेजेंस में ये फैटी असाइल कोए में कन्वर्ट होते हैं। क्या कन्वर्ट होते हैं? Long chain of fatty acid. और यहाँ पर ये एम जी टू प्लस जो है ये को एंजाइम की तरह काम करते हैं और साथ में यहाँ पर एक ए टी पी जो है वो ए एम पी में कन्वर्ट होता है प्लस पी पी आई। तो इस तरीके से ये fatty acid fatty acyl CoA में कन्वर्ट होते हैं थायोकाइनेज के प्रेजेंस में। Then ये फैटी असाइल कोए ये trans delta two enoyl CoA में कन्वर्ट होते हैं in the presence of acyl CoA dehydrogenase. इस एंजाइम के प्रेजेंस में fatty acyl CoA trans delta two enoyl CoA में कन्वर्ट होते हैं और इस प्रोसेस को हम डिहाइड्रोजिनेशन बोलते हैं। और यहाँ पर एक F A D F A D H two में कन्वर्ट होता है। Then next क्या होता है, ये जो trans delta two enoyl CoA है ये बीटा हाइड्रोक्सी असाइल कोए में कन्वर्ट होता है। किसके प्रेजेंस में? इनॉइल कोए हाइड्रेटेज इस एंजाइम के प्रेजेंस में। और यहाँ पर एक वाटर मॉलिक्यूल ऐड होता है, इसीलिए यहाँ पर इस प्रोसेस को हाइड्रेशन भी कहा जाता है। Then next क्या होता है, बीटा हाइड्रोक्सी असाइल कोए ये कन्वर्ट होता है बीटा कीटो असाइल कोए में। तो किस में कन्वर्ट होता है? Beta hydroxy acyl CoA beta keto acyl CoA में कन्वर्ट होता है। किसके प्रेजेंस में? Beta hydroxy acyl CoA dehydrogenase. और इस प्रोसेस को भी डिहाइड्रोजिनेशन प्रोसेस कहा जाता है। और इस प्रोसेस में एक N A D plus N A D H plus H plus में कन्वर्ट होता है। Then ये जो बीटा कीटो असाइल कोए है ये कन्वर्ट होता है फैटी असाइल कोए जो कि 14 कार्बन का होता है। और इस साइकिल में जैसे हमने बोला था कि 2 कार्बन जो है वो रिमूव होते हैं एसिटिल कोए के फॉर्म में, तो यहाँ पर 2 कार्बन ये जो है वो रिमूव हो रहे हैं एसिटिल कोए के फॉर्म में। किसके प्रेजेंस में? असाइल कोए एसिटिल ट्रांसफरेज इस एंजाइम के प्रेजेंस में। और यहाँ पर क्या हो रहा है, क्लीवेज फॉर्मेशन हो रहा है। क्लीवेज यहाँ पर बन रहा है, मतलब यहाँ पर हमें दो चीज़ें मिल रही हैं, दो पार्ट्स में ये स्प्लिट हो रहा है। एक तो हो रहा है फैटी असाइल कोए जो कि 14 कार्बन का होता है, दूसरा है एसिटिल कोए जो कि 2 कार्बन का होता है। तो इस तरीके से हर चैन से यहाँ पर हमने ये एक स्टेप देखी तो यहाँ पर 14 कार्बन बचे और 2 कार्बन ये रिमूव हो गए। Then फिर से ये स्टेप होगी तो वहाँ पर 14 कार्बन से यहाँ पर 12 कार्बन बचेंगे और यहाँ पर 2 कार्बन एसिटिल कोए के फॉर्म में रिमूव होंगे। तो इस तरीके से ये साइकिल 7 बार ऑकर होगी, 7 साइकिल्स होंगी यहाँ पर बीटा ऑक्सीडेशन के। तो इस तरीके से ये साइकिल होती है। Then next हम देखेंगे energetics of beta oxidation. Energetics मतलब कितनी एनर्जी फॉर्म होती है इस साइकिल से, वो हम यहाँ पर देखेंगे। तो आप यहाँ पर रिएक्शन देखिए, पाल्मिटोइल कोए जो कि 16 कार्बन का होता है plus seven F A D. Seven F A D क्यों लिखा हुआ है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर 7 साइकिल्स होती है, बीटा ऑक्सीडेशन में 7 साइकिल्स होती है, तो सेवन एफ ए डी यहाँ पर यूज़ होंगे। Then seven N A D plus मतलब 7 साइकिल्स होती है इसलिए seven N A D plus seven H two O मतलब सेवन एच टू ओ यहाँ पर यूज़ हो रहे हैं, इसीलिए seven H two O plus seven coenzyme, seven coenzyme यहाँ पर यूज़ हो रहा है is equal to हमें क्या मिल रहा है फिर इस साइकिल से, 8 एसिटिल कोए। तो 8 एसिटिल कोए किस तरीके से मिल रहे हैं वो हमने देखा यहाँ पर। फिर से आप एक बार यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें 8 एसिटिल कोए मिल रहे हैं इस साइकिल के थ्रू। कैसे, यहाँ से ये 2 कार्बन तो कितने बचे 14, ये 2 कार्बन निकले तो कितने बचे 12, ये 2 कार्बन निकले तो 10 बचे, फिर ये 2 कार्बन निकले तो 8 बचा, फिर फिर से 2 निकले तो वहाँ पर 6 बचे, फिर फिर से 2 निकले तो वहाँ पर 4, then फिर से 2 निकले तो फिर 2 बचे। तो ये तो हो गए 7, 1 2 3 4 5 6 7, ये हो गए 7 एसिटिल कोए। और ये जो 2 कार्बन बचे हुए रहते हैं ये, ये भी एसिटिल कोए में कन्वर्ट होता है और ये हो गया हमारा 8 एसिटिल कोए। तो इस तरीके से हमें 8 एसिटिल कोए इस साइकिल में मिलते हैं। तो 8 acetyl CoA plus seven F A D H two plus seven N A D H plus seven H plus. तो इस तरीके से ये रिएक्शन होती है टोटल। Then next हम देखेंगे यहाँ पर कि हमें कौन-कौन से रिएक्शन में एनर्जी कितनी मिली है। तो सबसे पहले है beta oxidation of 7 cycles. तो 7 साइकिल की बीटा ऑक्सीडेशन की ये पूरी प्रोसेस होती है। तो यहाँ पर हमें सेवन F A D H two मिले, 7 साइकिल्स है इसलिए seven F A D H two कौन सी रिएक्शन में मिले वो भी देख लेते हैं। तो आप यहाँ पर देखिए फैटी असाइल कोए ये कन्वर्ट हो रहा है trans delta two enoyl CoA में, तो यहाँ पर एक F A D F A D H two में कन्वर्ट हो रहा है। तो ये साइकिल हो रही है 7 बार, तो हमें यहाँ पर 7 बार F A D H two मिलेंगे, इसीलिए Seven F A D H two is equal to seven into two, तो कितने हो गए? फोर्टीन। तो फोर्टीन यहाँ पर हमें एटीपी मिल रहे हैं F A D H two से। One F A D H two is equal to two A T P, इसीलिए इंटू टू किया, ठीक है। Then next है सेवन एन ए डी एच मिल रहे हैं। अब एन ए डी एच कहाँ पर मिल रहे हैं वो भी देख लेते हैं। तो आप यहाँ पर देखिए बीटा हाइड्रोक्सी असाइल कोए ये बीटा कीटो असाइल कोए में कन्वर्ट हो रहा है। तो यहाँ पर एन ए डी प्लस ये कन्वर्ट हो रहा है N A D H plus H plus में। तो यहाँ पर हमें एक एन ए डी एच मिल रहा है, तो इसीलिए कितने मिलेंगे हमें? सेवन साइकिल से सेवन एन ए डी एच मिलेंगे। तो सेवन इंटू थ्री, थ्री क्यों किया है? क्योंकि एक एन ए डी एच से हमें थ्री ए टी पी मिलते हैं, इसीलिए seven into three is equal to twenty one. तो इस तरीके से F A D H two से हमें फोर्टीन और N A D H two से हमें ट्वेंटी वन ए टी पी मिले। Then from eight acetyl CoA, तो एट एसिटिल कोए से हमें कितने ए टी पी मिलते हैं? तो एट एसिटिल कोए, अब आप सोच रहे होंगे कि एसिटिल कोए से किस तरीके से एटीपी मिल रहे हैं हमें, तो वो भी समझते हैं। तो ये जो एसिटिल कोए है, ये जो एसिटिल कोए है ये यहाँ से रिमूव होने के बाद ये फर्दर फिर क्रेब्स साइकिल में एंटर होता है। क्रेब्स साइकिल नहीं समझ में आ रही तो जो tcacycle होती है, ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल, हमने कार्बोहाइड्रेट के metabolism में पढ़ी थी, वो क्रेब्स साइकिल, वो tcacycle, उसमें ये एंटर होता है और वो साइकिल पूरी कंप्लीट करता है। तो उस साइकिल से हमें ट्वेल्व एटीपी मिलते हैं। वो साइकिल अगर आपने नहीं पढ़ी होगी तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो उस साइकिल से हमें ट्वेल्व एटीपी मिलते हैं। तो ये एक एसिटिल कोए कितने एटीपी फॉर्म करता है, फिर उस साइकिल में जाके ट्वेल्व एटीपी फॉर्म करता है। तो यहाँ, यहाँ पर हमारे पास कितने एसिटिल कोए हैं? एट एसिटिल कोए हैं। तो eight acetyl CoA into twelve ATP, twelve ATP form कर रहे हैं, तो इसीलिए फ्रॉम एट एसिटिल कोए तो ट्वेल्व इंटू एट, मतलब हमारे पास एट एसिटिल कोए फॉर्म हो रहे हैं और हर एसिटिल कोए ट्वेल्व एटीपी फॉर्म करता है, इसीलिए twelve into eight is equal to ninety six. तो यहाँ पर टोटल एनर्जी हमें कितनी मिलती है? Total energy from one molecule of palmitoyl CoA is equal to one thirty one. इतनी एनर्जी, इतने एटीपी मॉलिक्यूल्स हमें बीटा ऑक्सीडेशन की साइकिल से मिलते हैं। Then next हम यहाँ पर देखेंगे energy used in beta oxidation. तो बीटा ऑक्सीडेशन इस साइकिल में एनर्जी भी यूज़ हुई है, कहाँ पर यूज़ हुई है वो देख लेते हैं। तो आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो long chain of fatty acid ये कन्वर्ट हो रही है फैटी असाइल कोए में, तो यहाँ पर एक एटीपी यूज़ हो रही है और एएमपी में कन्वर्ट हो रही है। एएमपी में कन्वर्ट हो रही है मतलब यहाँ पर एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट है, मतलब यहाँ पर तीन फॉस्फेट ग्रुप है, ये एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट में कन्वर्ट हो रहे हैं, मतलब दो फॉस्फेट ग्रुप जो है वो यहाँ से रिमूव हुए हैं, इसीलिए यहाँ पर टू एटीपी यूज़ हो रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखिए टू एटीपी यूज़ हो रहे हैं, ये हमें नेट यील्ड कितना मिलेगा, net yield of oxidation of one molecule of palmitate is equal to one thirty one minus two is equal to one twenty nine. तो वन ट्वेंटी नाइन एटीपी हमें बीटा ऑक्सीडेशन इस साइकिल से मिलती है। तो इस तरीके से ये बीटा ऑक्सीडेशन की साइकिल होती है। तो आज के lecture में बस इतना ही, बाकी का टॉपिक हम नेक्स्ट lecture में देखेंगे। Thank you.